जनवरी के पहले सप्ताह में प्राइमरी मार्केट थमा हुआ है, क्योंकि इस सप्ताह में कोई नया ipo नहीं हो रहा है और न ही मेन बोर्ड और एसएमई सेगमेंट में कोई नई शेयर लिस्ट हो रही है। हालांकि कुछ एसएमई ipo में निवेशकों के लिए मौका रहेगा जो पहले से खुले हैं। Shanti guru Industries के शेयर ने शुक्रवार को 19.76% बढ़कर आठ पॉइंट आठ छियासठ रुपये के स्तर पर स्थित होकर अपर सर्किट लगाया, जिससे निवेशकों का ध्यान आकर्षित हुआ। मैनेजमेंट में बदलाव भी हुआ है। HUDCO ने गुजरात सरकार के साथ 14,500 करोड़ की डील पर हस्ताक्षर किए, जिससे HUDCO के शेयरों ने 2023 में 135% रिटर्न दिया। शेयर मल्टीबैगर बना। साल 2023 में भारतीय स्टॉक मार्केट में रिटेल निवेशकों की संख्या ने 8 करोड़ को पार करके बढ़ती, जिसमें उत्तर प्रदेश ने सबसे अधिक नए निवेशकों को शामिल किया। Tata Motors ने साल 2023 में अपने निफ्टी फोर्टी के शेयर की मूल्य वृद्धि को देखते हुए एक साल में उसकी मूल लागत को डबल किया, जिसमें कंपनी के तिमाही नतीजे, जेएलआर के प्रदर्शन में सुधार और नए प्रोडक्ट्स का लॉन्च शामिल है। अनिल सिंघवी ने इस ब्लू चिप स्टॉक के लिए सुपर बुलिश रहने की सिफारिश की है। एक small cap stock KPI Green Energy Ltd ने आखिरकारी 3.5 वर्षों में 15,237% की मल्टीबैगर लौटाई, जिसने निवेशकों को एक लाख से एक पॉइंट तीस करोड़ तक लाभ पहुंचाया। कंपनी ने माहिती द्वारा प्रकट किया कि उसकी आर्थिक परिस्थितियां तेजी से बदल रही हैं, जिसमें आय और निर्धारित लाभ में वृद्धि शामिल है।